राजपाल यादव की जिनका विबादों से नाता खत्म नहीं हो रहा पहले दीपावली पर पठाकों को लेकर दिये बयान से ट्रोल हुए और फिर माफी मांगी और अब पत्रकार से बत्सलूकी करती पत्रकार ने सवाल पूछा तो कैसे राजपाल यादव भड़क गए इस रेपोर्ट में देखिए जानवर बहुत डरते हैं पठाकों से एर पॉलूशन होता है इस सब के बगएर भी दीपावली प्यार से मना सकते हैं देश दुनिया में जिस किसी की भी भावना आहत हुई है तो मैं हिरदे से छमा प्राइथी हूँ विपावली में पठाके ना फोर्ट में के अपील के बार जब कॉमेडियन राजपाल यादव को सोशल मीडिया पर तरह तरह के कमेंट से दोल किया जाने लगा तो हाथ जोड़कर लोगों से माफी मांगने पड़ी लेकिन माफी मांगने के बाद भी शायद राजपाल यादव की अकड़ कम नहीं हुई तबी तो लखीम पूर खीरी में जैसे ही मीडिया ने दिपावली वाले बयान को लेकर सवाल पूछना चाहा तो राजपाल यादव भड़क उठे राजपाल यादव का गुस्सा ऐसा कि पतरकार के मोबाईल पर खात मार दिया दरसल दिपावली से ठीक पहले फिल्मी सितारे ने फटा के न फोर्ड ने की सलहा का वीडियो सोशल मीडिया पर डालना शुरू किया इसी कड़ी में कॉमेडियन राजपाल यादव ने भी एक वीडियो बना कर सोशल मीडिया पर अप्लोड कर दिया जानवर बहुत जरते पटापों से एर प्लूशन होता है रास पास 29 बहुत होता है इस सब के बगर भी दीपावली प्यार से मना सकते हैं इसे प्लीज प्लीज नो लेकिन कुछ ही घंटों के अंदर राजपाल यादव को एहसास होने लगा कि शायद उन्होंने ये वीडियो डाल कर बड़ी गलती कर दी क्योंकि सोशल मीडिया पर लोगों ने उन्हें टोल करना शुरू कर दिया जिसके बाद राजपाल यादव ने फॉरण एक वीडियो डाल कर फैन से माफी माँग ली टोलिंग के बाद राजपाल यादव ने पुराना वीडियो डिलिट कर माफी माँगने वाला वीडियो अप्लोड कर दिया लेकिन दिपावली वाले पोस्त ने उनका पीछा नहीं छोड़ा लखिमपूर पहुचे राजपाल यादव से एक पत्रकार ने इससे जुड़ा सवाल पूछने की कोशिश की तो पत्रकार के सवाल पर राजपाल भड़क उठे लखिमपूर खेरी से दिलिप मिश्रा के साथ ब्यूरो रिपोर्ट जी मीडिया